हेलो मेरे साथियों, तो स्वागत है हमारे YouTube channel the pioneer classes में। आप सभी को बता दें कि आज की जो क्लासेस होने वाली है वो क्लास टेंथ के बच्चों के लिए, जो चैप्टर नंबर सेवन है आपका co-ordinate geometry, जिसको हिंदी में हम लोग निर्देशांक ज्यामिति कहते हैं, इसको लेकर आए हैं। तो आप लोग ध्यान से इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, क्योंकि इसमें हम आपके फॉर्मूले के साथ साथ एक शॉर्ट ट्रिक के साथ भी चलेंगे और आपको एकदम इस चैप्टर के इंट्रोडक्शन के साथ साथ क्वेश्चन भी कराएंगे। तो दोस्तों हमारे ध्यान से देखिएगा, इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों तक शेयर भी जरूर कीजिएगा। इसलिए देखिए, क्योंकि आज की जो क्लासेस में हमने बात करने वाले हैं वो आपको कहीं नहीं मिला होगा, किसी यूट्यूब चैनल पर नहीं मिला होगा, कहीं आपके किसी क्लासेस में नहीं मिला होगा। हमें कुछ नए तरीके आज इस वीडियो में कुछ नए जरूर करेंगे, इसलिए हमारे वीडियो को अंत तक देखिएगा। ओके, तो जरा सा देखिएगा, सबसे पहली बात इसके बारे में हम जानेंगे, इसका उपयोग देखेंगे, फिर कौन से फॉर्मूले लगेंगे, सारी बातें डिस्कस करेंगे, तो ध्यान से देखिएगा। बात इसमें क्या रहा, क्या ये चैप्टर आपका जो है वो सेवन है, जिसका नाम है co-ordinate geometry. क्या नाम है? Co-ordinate geometry, जिसको हिंदी में क्या कहते हैं, निर्देशांक ज्यामिति। तो सबसे पहले बात आती है इस ज्योमेट्री की। ओके, तो ज्योमेट्री का मतलब देखिए, आपको बता दें क्या ज्योमेट्री का मतलब क्या होता है, समझिएगा ध्यान से। ज्योमेट्री का मतलब होता है study of, study of line. क्या होता है? स्टडी ऑफ लाइन। क्या एक यही होता है? नहीं, स्टडी ऑफ लाइन, या फिर इसको कह सकते हैं स्टडी ऑफ पॉइंट, ओके, या study of shapes, okay, study of shapes, या फिर कह सकते हैं स्टडी ऑफ कर्व्स। समझ पाए? इतने सारे मतलब निकलते हैं ज्योमेट्री का। ओके, ज्योमेट्री का मतलब क्या होता है कि study of line, study of point, study of shapes and study of curves. समझे? मतलब इसमें क्या कि लाइन, पॉइंट, पॉइंट कर दीजिए, पॉइंट नहीं है, ठीक छूट गया, पॉइंट, इसमें line, point and shapes, curves, इन सबके बीच तालमेल हम लोग बना के चलेंगे, इसको क्या बोल देंगे? ज्योमेट्री। ओके, समझ में आया क्या? अगर बात करेंगे देखिए अब कोऑर्डिनेट की, समझे? कोऑर्डिनेट का मतलब क्या होता है आपको बता दें, यहाँ पे ध्यान से समझिएगा, एक एक बातों को ध्यान से देखिएगा। अगर हम बात करेंगे यहाँ पे कोऑर्डिनेट की, तो कोऑर्डिनेशन से बना है कोऑर्डिनेट। कोऑर्डिनेशन से क्या बना आपका? कोऑर्डिनेट। कोऑर्डिनेशन का मतलब क्या होता है? तालमेल। क्या होता है? तालमेल। ओके, कोऑर्डिनेशन का मतलब होता है तालमेल। तो इसका मतलब ये कि जब हम लोग इसमें लाइन, पॉइंट, कर्व्स, शेप्स, इसके बीच अगर तालमेल लेके चलेंगे, उसी को क्या बोल देंगे? कोऑर्डिनेट। क्या बोल देंगे उसी को? कोऑर्डिनेट। क्लियर? आगे समझिए। तो उम्मीद करते हैं कि इन सारी बातों को आप लोगों ने समझ गया होगा। अब जैसे आगे चलते हैं, तो आगे अगर बात किया जाएगा, ध्यान से देखिएगा, चलिए, तो इस चैप्टर में हम लोग को क्या करना है, तो इस चैप्टर में पॉइंट के बारे में और शेप्स के बारे में और कह दीजिए कि कर्व्स के बारे में और लाइंस के बारे में, इन सब के बारे में क्या करना है, तो इनके बीच तालमेल बनाना है और इसी को हम लोग कह देंगे निर्देशांक ज्यामिति, मतलब co-ordinate geometry. ओके, तो जरा सा आगे हम लोग देखते हैं इसमें अब और थोड़ी सी बातें कुछ कुछ सीखेंगे। देखिए, सबसे पहले एक इंट्रोडक्शन देखेंगे हम लोग। आपको बता दें कि एक इसमें डायग्राम्स मिलते हैं हम लोग को, एक चिन्ह मिलता है। पहले आपको ये बता दें कि इसका उपयोग कहाँ होता है। इसका अगर हम लोग बात करेंगे किस चीज़ की, तो उपयोग की, तो उपयोग आप लोग देखिए बता सकते हैं। उपयोग का मतलब ये होता है कि आखिर इसका उपयोग कहाँ करेंगे हम लोग, तो डिस्टेंस निकालने के लिए, समझे, डिस्टेंस मतलब दो पेड़ों के बीच की दूरी निकालने के लिए, या फिर दो प्लेयरों के बीच दूरी निकालने के लिए, या फिर दो कोई भी चीज़ें हैं उन दोनों के बीच की दूरी निकालने के लिए इसका हम लोग प्रयोग करते हैं। और भी बहुत सारे प्रयोग करते हैं कामों में। तो जरा सा बात को ध्यान समझिएगा, थोड़ी सी चीज़ें आप समझिएगा पहले, उसके बाद क्वेश्चन पे चलेंगे, क्योंकि ये चीज़ें सीखना हमारे लिए बहुत जरूरी होता है। तो जैसा कि हम आपको बता दें यहाँ पे कि अगर देखिए आपने इस तरीके का आकृति तो देखा ही होगा, देखें ऐसे, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं, चिन्ह परिपाटी। क्या बोलते हैं, चिन्ह परिपाटी। तो बात समझिएगा, ये जो आपको लाइन दिखाई दे रहे हैं, मुझे सिर्फ देखिए, यस यस देखिए, देख रहे हैं ना, तो ये जो दोनों हमारे बाजू है ना, ये वाला, ये वाला, वाला, इसको क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे भुज। क्या बोलते हैं, भुज, या इसको क्या बोलेंगे, एक्स अक्ष। और ये जो हमारा शरीर देख रहा है ये वाला, इसको क्या बोलते हैं, कोटि या वाई अक्ष। मतलब समझ में नहीं आया, आइए फिगर पर आपको बता रहे हैं। जैसा कि हम बता दें आपको कि ये जो आपके लाइन दिखाई दे रहे हैं, इसको हम लोग बोलते हैं भुज। क्या बोलते हैं, भुज। ओके, और इसको क्या बोलेंगे हम लोग, कोटि। क्या बोलते हैं, कोटि। एक और इसका नाम क्या है, इस यही वाले लाइन को, यही इतना दूर को नहीं, ये टोटल लाइन को, इसको एक और नाम से क्या कहते हैं, इसको हम लोग एक्स अक्ष भी बोलते हैं। क्या बोलेंगे, एक्स अक्ष बोलते हैं। और इसको हम लोग क्या बोलते हैं, वाई अक्ष। मतलब क्या समझ में आया, मतलब ये कि जितने सारे एक्स के मान होंगे वो इस लाइन पर होंगे, और जितने सारे वाई के मान होंगे वो कहाँ होंगे, इस पर होंगे। ओके, जितने सारे एक्स के मान होंगे वो इस पर होंगे, और वाई के जितने मान होंगे वो इस पर होंगे, और बीच वाले को क्या हम लोग बोलते हैं, मूल बिंदु। ये हालांकि ग्राफ में भी हम लोग को पढ़ना है। ओके, चलिए सर, ग्राफ वाले चैप्टर जो है ना, अब चलिए सर, तो इसमें थोड़े से हम लोग आगे देखेंगे। ये जो चैप्टर आपकी होने वाली है, ये जो चैप्टर बनने वाली है, इसमें लगभग आपके तीन सूत्र मिलेंगे, तीन फॉर्मूला मिलेंगे, और ये तीनों फॉर्मूले पर आपका चैप्टर खत्म हो जाएगा। लेकिन हम आपको एक जगह ऐसा बताएंगे जिसमें फॉर्मूला का इस्तेमाल नहीं होगा। ओके, एकदम शॉर्ट ट्रिक से चलेंगे। जैसा कि हम आपको देखिए बता रहे हैं, यहाँ पे थोड़ी सी फिगर बना लें। देखिए हम लोग फिगर बना के आपको दिखा रहे हैं।
ये हो गया। इस साइड देखिएगा, इस तरीके के आपके, ओके, इस तरीके के आपके क्या होते हैं, वो ग्राफ के पेपर होते हैं। ध्यान से देखिएगा। अब देखिए हमारे दोस्तों, ये जो हमने ब्लू वाली बीच में लाइन पार दिया है, इसको हम लोग क्या कह देंगे, चिन्ह परिपाटी। इस तरह से दो लाइन सिर्फ ड्रॉ करते हैं तो इस तरीके का आपका ग्राफ की कॉपियां होती है। और उसमें जरा सा एक बात समझिएगा, इसका हम लोग उपयोग थोड़ा सा देखेंगे, इस क्वेश्चन को भी थोड़ा सा देखेंगे। जैसा कि हम आपको बता, यहाँ पे बता दें, यहाँ पे नंबर भी ड्रॉ किया जाता है, जैसे कि one two three four five six seven eight, ऐसे होते हैं कि नहीं होते हैं। इसका वैल्यू आपका होता है जीरो, इधर आइएगा तो minus one minus two minus three, ऐसा होता है। अगर कोई डिजिट यहाँ पे हम लोग को कोई भी अंक आया, एक यहाँ पे मान लीजिए एक बिंदु हमने ले लिया, ओके, एक हमने यहाँ पे बिंदु ले लिया, एक बिंदु हमारे लिए क्या हो गया, तो एक बिंदु हमारे लिए मान लीजिए यहाँ हो गया, ओके। हमसे ये बोला कि इस बिंदु, इसका नाम रख दीजिए ए, इसका नाम रख दीजिए आप बी। कह रहा है क्या कि हमसे क्वेश्चन कोई बोलेगा कि एक काम कीजिए, इस ए बिंदु और इस बी बिंदु के बीच की दूरी आप ज्ञात कीजिए। क्या कीजिए, दूरी ज्ञात कीजिए। बात समझिएगा, एक एक बात को गौर से सुनेगा। पहले इंट्रोडक्शन है, उसके बाद हम क्वेश्चन पे चलेंगे। तो जैसा कि आपको हम बता दें कि एक बिंदु ए हो गया, एक बिंदु बी हो गया, तो इसका वैल्यू कहां से प्राप्त करेंगे, तो ये देखिए, अगर देखा जाए जैसे इस पर आपके मान लिखे गए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, इस तरीके से आपका इस वाई वाले पर मतलब कोटि पर भी आपके मान होंगे। जैसा कि यहाँ पे एक होगा, ये आपका दो होगा, ये आपका तीन होगा, ये आपके चार होंगे, ओके। और नीचे जो आएगा वो माइनस में आएगा, मतलब minus one minus two minus three, okay, और माइनस फोर, इस तरीके से होता है। तो जैसा कि हम आपको यहाँ पर देखेंगे, देखिए ये दो के पास है और यहाँ पे देखिए ये छह के सामने है। अगर बात की जाएगा, बात समझिएगा, अगर एक्स वाले से, सॉरी वाई वाले से बात की जाएगा, वाई वाले, तो वाई के अनुसार देखेंगे, अगर वाई के कोऑर्डिनेशन देखेंगे तो ये जो आकार, ये जो बिंदु मिला हमको, ये कितना दूरी पर, तो एक और एक दो, दो यूनिट पर है ना, दो यूनिट पर है। और अगर बात करेंगे x के, x के लिए, तो x के अकॉर्डिंग y की तरफ कितना है, तो बस देखिए ये एक के सामने मतलब एक यूनिट है, है कि नहीं। तो इस जो हुआ, ये जो बिंदु हुआ, इसका वैल्यू क्या हुआ, तो इसका वैल्यू हम लोग लिखेंगे क्या, तो लिखेंगे दो और एक। क्या लिखेंगे, दो और एक। मतलब क्या हुआ कि मतलब ये हुआ कि बउआ हमारे जो भी हमेशा लिखेंगे तो पहले x के सामने वाला मान रखेंगे, मतलब वो x का मान हो जाएगा, वो भुज का मान हो जाएगा, और जो दूसरा वाला मान होगा वो y का मान होगा, वो कोटि का मान होगा, ओके।
समझ में इसी तरीके से इस बिंदु बी की बात करेंगे तो जो बी वाला है, देखेंगे, देखिए, ये ये वाले को, ये जो वाई अक्ष है ना, ये वाई अक्ष के अकॉर्डिंग या वाई अक्ष के अनुसार ये कितने यूनिट पर है तो देखिए ध्यान से, ये एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, ये यहाँ पे देखिए, ये सिक्स यूनिट पर है है ना जी? और इसको देखेंगे ऊपर मतलब एक्स के अकॉर्डिंग ये वाई की तरफ़ कितने दूरी पर है तो एक और एक ये दो के सामने है तो यहाँ पर दो लिख दिए। हम ऐसा कभी नहीं लिख सकते हैं कि पहले दो फिर बाद में छह, नहीं। क्यों? क्योंकि पहला जो वैल्यू होता है वो होता है एक्स का, हमेशा किसका होगा? एक्स का होगा। और जो दूसरी वैल्यू होती है वो होती है हमेशा वाई की। ओके, चलिए जैसा तो क्वेश्चन हमसे ये कह रहा है कि इन दोनों के मिला दीजिए, एक लाइन बन गया, एक लाइन बन गया। तो इन दोनों के बीच लाइन कितनी दूरी है, ये दोनों के बीच दूरी कितना है, हमको ये बताइए। ओके, हमको क्या कीजिए ये बताइए। तो पहले आपको बता दें कि एक आपका देखिए एक, एक फॉर्मूला होता है दूरी निकालने के लिए, ध्यान समझिएगा, एक दूरी निकालने के लिए फॉर्मूला होता है जिसको हम दूरी सूत्र कहते हैं। ओके, हमने जैसा कि आपको बताया कि इस चैप्टर में मात्र आपको तीन ही फॉर्मूले मिलेंगे जिससे पूरे के पूरे चैप्टर खत्म होंगे। तो तीन फॉर्मूला में पहला आपका फॉर्मूला क्या आएगा, दूरी सूत्र। और दूरी सूत्र क्या होता है कि x2 माइनस में x1 का होल स्क्वायर प्लस में y2 माइनस y1 का होल स्क्वायर और ये भी अंडर रूट में। ओके, इसको बोलते हैं दूरी सूत्र। इसको क्या बोलेंगे, दूरी सूत्र। और जो एक और आपका आता है दो नंबर में, एक आएगा आपका विभाजन सूत्र। कौन सा? ये विभाजन सूत्र आएगा। ओके, विभाजन सूत्र क्या होता है इसको ध्यान समझिएगा। ये होता है देखिए विभाजन सूत्र में x का मान निकालना होता है। ओके, आपको बताएँगे इस पर क्वेश्चन के अनुसार भी चलेंगे कैसे होता है। x का मान के लिए होता है m one x two, okay, और प्लस में एम टू एक्स वन बटा में एम वन प्लस में एम टू। कहीं कहीं एम वन एम टू के बदले आपका यहाँ पे एन भी दे देगा, एक जगह एम एक जगह देगा एन, उसे कोई दिक्कत नहीं है। ओके, चलिए तो y एक बार देखा, इसी में y का मान निकालेंगे तो m one y two plus में एम टू वाई वन और बटा में एम वन प्लस में एम वन प्लस में एम टू। ये आपका फॉर्मूला होता है दो को, एक ये आपका, ये एक फॉर्मूला ये हो गया, एक दूरी सूत्र हुआ, एक विभाजन सूत्र हुआ। तीसरा फॉर्मूला जो आपका होता है, एक सेकंड जरा सा रुकिएगा, हम देख रहे हैं कोई समस्या तो नहीं है ना कैमरे में? जी नहीं। तीसरी समस्या जो आपका है वो एक होता है क्षेत्रफल का, त्रिभुज का, त्रिभुज का, त्रिभुज का क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है, इसको देखेंगे। तो इसका फॉर्मूला होता है आपका, देखिए थोड़े से लंबे होती है, one by two okay into x one, ये वाई टू माइनस में y two minus y three, और फिर यहाँ पे होगा प्लस में एक्स टू, और यहाँ पे आपका होगा फिर जाकर के वाई थ्री माइनस में वाई वन, और फिर आपका होता है एक्स थ्री और वाई, और यहाँ पे आपका वाई वन माइनस में वाई टू। ओके, ये जो आपका होता है एक दूरी सूत्र होता है। तो तीन फॉर्मूला आपके मिलते हैं। एक फॉर्मूला क्या होता है, दूरी सूत्र, जो दो बिंदुओं के बीच दूरी निकालने के लिए होता है। एक होता है आपका विभाजन सूत्र कि ओके, कि मान लीजिए विभाजन सूत्र का प्रयोग कहाँ करेंगे कि जैसे एक ये आपका बिंदु हो गया, एक ये बिंदु हो गया, ए हो गया, ये बी हो गया, बीच में कोई और बिंदु यहाँ पे आ गई पी। ओके, तो ये कितने कितने अनुपात में इसको विभाजित कर रही है, इसको बांट रही है, उसमें हम लोग ये विभाजन सूत्र का फॉर्मूला लगाएंगे। ओके, और एक त्रिभुज आ जाएगा, तो इस त्रिभुज के भी अगर क्षेत्रफल पूछेगा तो उसमें हम लोग इसका प्रयोग करेंगे, त्रिभुज का क्षेत्रफल वाला। तो जैसा कि आपको ये तीन सूत्र मिलेंगे और इन्हीं तीनों सूत्र में ये आपका पूरे के पूरे चैप्टर खत्म होंगे। तो हम पूरे के पूरे चैप्टर आपको इस वीडियो में, इस वीडियो में नहीं मतलब कि कुछ कुछ लेक्चर वन लेक्चर टू इस तरह में इस तरीके से आपके क्लासेस आएंगे रेगुलर कंटिन्यू, तो उसमें टोटल आपको फाइनल हम आपका ये चैप्टर स्टार्ट कर, खत्म कर देंगे। ओके, चलिए, तो जैसा कि आपको देखिए हम क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। हम हमने आपको एक बात बताया कि देखिए फॉर्मूला पर और शॉर्ट फॉर्मूले उन दोनों पर बताएंगे, बिना फॉर्मूला कर, पर भी इसका मान निकालेंगे। तो पहले आपको हम बता दें कि पहले फॉर्मूला पर चेक करा दें इसमें, और उसके बाद बिना फॉर्मूला को भी आपको हम बताएंगे इस मैथ इस क्वेश्चन का आंसर। ओके, तो जरा सा देखिएगा, जैसे कि आपको यहाँ पे देखिए दिया गया है, ये ये बिंदु ए वन ए हो गया, ये बिंदु बी हो गया। तो ए में ये वाला पहला एक्स का मान, दूसरा वाई का मान, यहाँ भी एक्स का मान, ये वाई का मान, कहिए हाँ, तो पहला एक्स का दूसरा वाई, यहाँ भी एक्स यहाँ वाई, तो कहने का मतलब यहाँ भी एक्स यहाँ भी एक्स, इसलिए हम लोग क्या करते हैं इसको एक्स वन इसको एक्स टू मान लेते हैं और दूसरे वाले को इसको वाई वन इसको वाई टू मान लेते हैं। ओके, ताकि हम लोग को कोई कंफ्यूजन ना हो। तो जैसा कि आपको देखिए इन दोनों की दूरी सूत्र से निकालना है, तो आप चुपचाप क्या कीजिएगा, लिखिएगा दूरी सूत्र, लिखिएगा ना, बोलिए हाँ। तो यहाँ पे एक्स वन का मान क्या है, ध्यान से देखिएगा, एक्स वन का जो मान है वो कितना है दोस्तों, तो वो यहाँ हुआ यहाँ पे दो है। ओके, और ये एक्स टू का मान क्या है, तो देखिए एक्स टू का मान यहाँ पे क्या दिया है, तो ये दिया है सिक्स। ओके, क्लियर हुआ। अगर बात करेंगे वाई वन का मान, तो वाई वन ये है ना एक, तो वाई वन का मान एक दिया है और वाई टू का मान कितना दिया है, तो वो दिया आपका दो दिया है। क्लियर हो गया, क्लियर हुआ कि नहीं हुआ। एक्स वन के मान दो, एक्स वन के मान दो, वाई वन के मान सॉरी एक्स टू के मान सिक्स, देखिए वाई वन का मान एक, वाई टू का मान दो। क्लियर हुआ। अब दूरी सूत्र आप लगा लीजिए मन है तो, तो दूरी सूत्र क्या है यहाँ पे देखिए एक्स टू माइनस में एक्स वन का होल स्क्वायर प्लस में Y two minus Y one का होल स्क्वायर, वो भी अंडर रूट में, वो भी किस चीज में, अंडर रूट में। ये थोड़ी सी लंबी प्रोसेस है, आपको शॉर्ट प्रोसेस बताएंगे देखिए कैसे। तो एक्स टू का मान देखिए यहाँ पे ध्यान समझिएगा, एक्स टू का मान क्या है छः, तो छः माइनस में एक्स वन के मान दो का स्क्वायर प्लस में वाई टू का मान दो माइनस वाई वन का मान एक का स्क्वायर अंडर रूट में। ओके, देखिए छः में से दो को घटाएंगे तो चार का स्क्वायर प्लस में, ये देखिए दो में से एक घटाएंगे तो प्लस में एक का स्क्वायर। ओके, चार के स्क्वायर करेंगे कितना आएगा सोलह, प्लस में एक का स्क्वायर एक आएगा, मतलब क्या सोलह एक सत्रह आपका क्या आएगा रूट में आंसर है। ये आपका आंसर कितना आ गया रूट में सत्रह। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ, बोलिए हाँ या ना, किसी को दिक्कत समझ में आया कि नहीं आया। तो देखिए हम आपको एक, ये तो आपका दूरी सूत्र फॉर्मूला से हुआ, इस तरीके से हर कोई जानता है, लेकिन आपको एक नए तरीके से एक नए शॉर्ट शॉर्ट माध्यम से हम आपको इसका आंसर बताने वाले हैं। ओके, तो जरा सा गौर से देखिएगा इसको।
तो जैसा कि हम आपको बता दें, यहाँ पे आप एक ऐसे परपेंडिकुलर खींच सकते हैं, बोलिए हाँ या ना, खींच सकते कि नहीं? और एक आप यहाँ से ऐसे भी खींच सकते हैं। तो कहने का मतलब ये कि आप जैसे ही खींचे तो आपको क्या पता चला कि ओ हो हो हो, ये तो हमको एक समकोण त्रिभुज मिल गया, हमको एक राइट एंगल ट्रायंगल मिल गया। और राइट एंगल ट्रायंगल मिल गया तो आपको तो पता है कि राइट एंगल ट्रायंगल में किसका प्रयोग किया जाता है, किसका? तो पाइथागोरस थ्योरम का, पाइथागोरस के प्रमेय का। ओके, तो पाइथागोरस के प्रमेय देखिए कैसे करेंगे। तो यहां से यहां की जो बीच की डिस्टेंस जो है दूरियां वो देख लीजिए, यहां से देखिए एक दो तीन चार, कितनी दूरियां है, यहां से चार है। ओके, बोलिए यहाँ है ना। और ये दूरी देखिए यहाँ से एक और एक ये, ये एक ही है ना जी, यहाँ से एक, तो ये क्या हो गया एक, बोलिए यहाँ है ना। तो ये, ये फॉर्मूला क्या है ध्यान समझिएगा, पाइथागोरस थ्योरम तो देखिए बता रहे हैं आपको। देखिए आज तक ऐसा आपने कभी सीखा नहीं होगा ना कभी देखा होगा, इसलिए आप लोग ध्यान से देखिएगा। तो बुआ हमारे ये क्या है, लंब है, तो पाइथागोरस थ्योरम क्या होता है, देखिए क्या होता है, ये ये कर्ण है नहीं, ये लंब है और ये आधार है। तो फॉर्मूला क्या होता है, कर्ण का आपको स्क्वायर निकालना है, क्या निकालना है, कर्ण का स्क्वायर, वो लंब के स्क्वायर और प्लस में आपका आधार के स्क्वायर के क्या होता है, बराबर होता है, होता है कि नहीं। तो यहाँ पे कर्ण का मान कुछ पता ही नहीं है, हम लोग लिख देंगे क्या, कर्ण स्क्वायर। ओके, और बराबर में लंब का मान कितना है, ये एक, तो एक का स्क्वायर और प्लस में आधार का मान कितना है चार, यहाँ पे चार का स्क्वायर हो गया कि नहीं। ओके, और इधर वाला आपका जो स्क्वायर, ये स्क्वायर है उधर भेज दी तो क्या बन गया, रूट बन गया। तो यहाँ पे तो स्क्वायर खत्म हो गया ना जी। तो वन का स्क्वायर करेंगे वन, चार का स्क्वायर करेंगे सोलह, ये देखिए दोनों को जोड़ दीजिए, आपका क्या आ गया सत्तर, आंसर आया कि नहीं आया, बोलिए हाँ या ना। अगर आपको ये बातें अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए ना वीडियोस को, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ना, बहुत अच्छे तरीके से लेकर आएंगे। देखिए यहाँ भी आपका सत्रह आया और यहाँ भी आपका सत्रह आया, इतनी लंबी प्रोसेस करने की क्या जरूरत है, ये देखिए आपका शॉर्ट तरीके से ये बन गया। बोलिए हाँ या ना, समझ में आया कि नहीं आया, क्लियर हुआ, क्लियर हुआ, समझ में आया। तो इस तरीके से हम लोग इस चैप्टर में आगे चलेंगे। अगर आपको ये अच्छा लग रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हम लोग चलेंगे अब क्वेश्चन की तरफ। ओके, तो जरा सा आप यहाँ पर देख लीजिए, अगर आपको अच्छा लगे तो थोड़ा सा इस वीडियो को पुश करके उतार लीजिएगा। ओके, चलिए, हालांकि ये ग्राफ की कॉपी पर बनते हैं, थोड़ी सी समझने समझाने के लिए आ, कोई जरूरत भी नहीं होता ग्राफ की कॉपी का। चलिए तो आगे चले क्वेश्चन की तरफ। अब अब क्वेश्चन की तरफ चले, चलिए चलते अब क्वेश्चन की तरफ। आपका 7.1 में 7.1 के question number one two three total देखेंगे हम लोग लाइन बाय लाइन। तो जैसा कि देखिए ये आपके फिगर में यहाँ पे स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है कि क्वेश्चन क्या है, कि क्वेश्चन क्या कह रहा है, ध्यान समझिएगा इस क्वेश्चन को। ओके, ये आपके स्क्रीन पर क्वेश्चन दिखाई दे रहा होगा, देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है क्या कि बिंदुओं के निम्नलिखित, देखिए बिंदुओं के निम्नलिखित युग्मों के बीच की दूरी ज्ञात करें। बस वही सिंपल सी बात, दूरी ज्ञात करने के लिए कह रहा है ना जी। तो हमने आपको दूरी ज्ञात करने के लिए अभी तो बताया है। जैसा कि देखिए आपका यहाँ पे एक नंबर में कह रहा होगा क्वेश्चन, देखिए दो बिंदु दिया होगा, एक बिंदु दिया होगा दो और तीन, और दूसरा बिंदु दिया होगा चार और एक। ओके, और इन दोनों बिंदु से जो रेखा बनेगी उन रेखाओं के बीच की आपको डिस्टेंस ज्ञात करना है, या इन दोनों बिंदु जो होंगे उनके बीच की दूरी ज्ञात करनी है। तो देखिए कैसे ज्ञात होगा। ओके, तो जरा से देखिए आप लोगों को बता रहे हैं, यहाँ पे एक बिंदु मान के चला जाए कि यहाँ है, और एक बिंदु मान के चला जाए कि यहाँ है, ओके। तो एक बिंदु इसका जो मान दिया है वो दो और तीन दिया है और इसका जो मान दिया है चार और एक दिया है, ओके। इसका कुछ नाम लिख सकते हैं खुद से, इसका लिखिए ए और इसका बी। तो ए से बी के बीच की कितनी दूरी है ये हमसे क्वेश्चन में पूछ रहा है। तो अभी आपको हम बताए हैं कि दूरी सूत्र, अभी लिखवा है दूरी सूत्र। तो दूरी सूत्र क्या होता है जल्दी इस बात को कमेंट बॉक्स में लिखिए, ओके। दूरी सूत्र क्या होता है इस कमेंट बॉक्स में इस बात को लिखिए। तो चलिए जरा सा आगे देखते हैं दूरी सूत्र होता क्या है। एक और बात आपको बताना चाहेंगे कि जब भी आप मैथ्स को बना रहे हैं तो फॉर्मूला उस समय लिखिए। दस बार मैथ्स बना रहे हैं, दस बार फॉर्मूले को लिख कर बनाइए, क्योंकि फॉर्मूला लिखते लिखते आपको याद हो जाएगी। तो फॉर्मूला क्या है, एक्स टू माइनस में एक्स वन का होल स्क्वायर प्लस में Y two minus Y one का होल स्क्वायर और वो भी अंडर रूट में। तो एक्स टू का देखिए, अब यहाँ पे एक्स टू एक्स वन आपको डिनोट करके दिखा रहे हैं, ध्यान समझिएगा। ये पहला वाला मान क्या हो जाएगा, ये एक्स वन का और ये वाई वन का, ये हो गया आपका एक्स टू का, ये वाई टू का, ओके। तो जरा से देखिएगा एक्स टू का मान इसमें क्या है, देखिए चार, तो यहाँ पर लिखेंगे हम लोग चार माइनस में एक्स वन का मान क्या है, तो यहाँ पर देखिए क्या है दो, माइनस में दो का होल स्क्वायर हो गया। यहाँ पर देखिए प्लस है तो प्लस, ओके। यहाँ पे वाई टू है ना, यहाँ पे क्या है वाई टू, तो वाई टू का मान क्या है एक, एक हो गया, माइनस में वाई वन का मान क्या है तीन, यहाँ पर हो गया तीन का होल स्क्वायर, ओके। अब चलेगा तो चार में से दो घटाएंगे क्या बचेगा, दो का स्क्वायर प्लस में एक में से तीन घटाएंगे क्या बचेगा, माइनस दो का स्क्वायर, ओके। दो का स्क्वायर करेंगे चार प्लस में माइनस दो का स्क्वायर करेंगे तो क्या आएगा, चार ही आएगा, तो चार मतलब का क्या हो गया, ये आठ आंसर हो गया। मन करेगा तो आठ लिखिएगा, नहीं तो आठ को तोड़िएगा तो आपका दो अंडर रूट दो भी आंसर होता है, ओके। समझ में आया कि नहीं, ये क्लियर नहीं हुआ समझ में कैसे आए दो अंडर रूट दो, देख लीजिए आठ का अगर हम वर्गमूल निकालेंगे तो दो चौके आठ और दो दूनी के चार और दो एक कम दो, तो जैसा कि हम यहाँ पे करेंगे दो गुने दो गुने दो, तो दो को दो के बदले एक दो, और इसके लिए कोई इसका तो जोड़ा ही नहीं लगा तो ये रूट में ही रह जाएगा, तो ये आपका आ गया देखिए दो अंडर रूट दो। ये आपका क्या हुआ, ये आपका इन दोनों के बीच की दूरी का, ये दोनों के बीच बिंदु के बीच की दूरी हुआ कितना हुआ दोस्तों, तो देखिए टू अंडर रूट में ये टू, ये आपका आंसर हुआ। क्लियर हुआ उस तरीके से, क्लियर हुआ कि नहीं क्लियर। चलिए इसका दो नंबर देख लीजिए, दो नंबर देखिए, दो नंबर देखिए आपका क्या कह रहा है, दो नंबर में भी वही है, इन अरे एक नंबर के दूसरा देखिए ना, ओके। देखिए दो को बिंदु दिया है, एक बिंदु का मान आप देखिए क्वेश्चन देखिए आपका डिस्प्ले पर दिखा रहा है, एक नंबर हमने सॉल्व कर दिया, दो नंबर देखिए आपके क्वेश्चन देखिए डिस्प्ले पर दिखा रहा है, तो यहाँ से देखिए क्वेश्चन, और दो नंबर बिंदु देखिए क्या दे रहा है, दो नंबर में क्या रहा है क्या, एक दिया है पाँच और सात, दूसरा क्या दिया है एक और तीन, इन दोनों बिंदुओं के बीच की दूरी निकालना है। तो ध्यान से देखिए कैसे निकलेगी इन दोनों के बीच की दूरी। तो जैसा कि हम आपको बता दें कि एक हो गया मान लीजिए बिंदु यहाँ ए, इसका नाम पी, और कहिए यहाँ पे एक बिंदु लीजिए इसका नाम लिख दीजिए क्यू। कहे कि आप अपनी मर्जी से कुछ भी ले रहे हैं नाम, क्या बुक में दिया है भैया, आप अपने मर्जी से कुछ ले लीजिएगा, हम कुछ और ले रहे हैं, आप मन करें अपना दो सहेली सहेला दो दोस्त का नाम भी रख दीजिएगा।
समझिए समझिए कि आपका एक दोस्त यहाँ है, एक दोस्त यहाँ है, और दोनों दोस्त के बीच क्या करना है, दूरी निकालना है कि दोनों दोस्त के बीच दूरी कितना है। तो देखिए टक से मारेंगे, ढक से निकल जाएगा। तो इसका क्या हो गया, इसका पाँच और सात दिया हुआ है, इसका कितना दिया, एक और तीन दिया हुआ है। ओके, तो दोनों के बीच की दूरी क्या होगी, ओके, तो समझिएगा जरा सा। तो यहाँ पे देखिए ये हो गया आपका एक्स वन का मान, ये वाई वन का। ओके क्लियर, हाँ हाँ हाँ। अब देखिए ये हो गया आपका ये एक्स टू और ये वाई टू का मान। तो यहाँ पर हम लिखेंगे दूरी सूत्र, दूरी सूत्र लिखेंगे ना जी, दूरी सूत्र फॉर्मूला लिखेंगे, क्या लिखेंगे, एक्स टू माइनस में एक्स वन, ओके, ओहो, एक्स टू माइनस में एक्स वन का होल स्क्वायर प्लस में Y two minus Y one का होल स्क्वायर। ओके, किसी को दिक्कत नहीं। एक्स टू का मान क्या, एक माइनस एक्स वन का मान क्या, पाँच का होल स्क्वायर प्लस में वाई टू का मान क्या, तीन माइनस वाई वन का क्या, सात का होल स्क्वायर। ओके, एक के लिए एक में से चार घट पाँच घटेगा कितना आएगा, माइनस चार का स्क्वायर प्लस में तीन में से ये क्या घटाएंगे, सा, सात को घटाएंगे तो माइनस चार यहाँ भी बचेगा, इसका भी स्क्वायर। ओके, तो माइनस चार का स्क्वायर करेंगे क्या आएगा, सोलह आएगा, प्लस में यहाँ भी माइनस चार का स्क्वायर कितना आएगा, सोलह आएगा। ओके, दोनों को जोड़ देंगे क्या आएगा, बत्तीस आएगा। क्लियर हुआ कि नहीं? तो यहाँ पे आपका आंसर रूट बत्तीस भी लिख सकते हैं, या फिर आप ऐसे लिख सकते हैं, देखिए ये बत्तीस को तोड़िए, यहाँ पे बत्तीस को तोड़िएगा तो दो से सोलह बार में, दो से आठ बार में, ये दो से चार बार में, दो से दो बार में, दो से एक बार में, तो ये दो को दो के बदले एक दो लिखेंगे और दो को दो के बदले एक दो, मतलब है दो दूनी के चार और रूट में दो, ये अभी आपका आंसर हो सकता है। यहाँ पे क्लियर हुआ, ये आपका क्या हो गया, ये चार और रूट में दो, इन दोनों के बीच, दोनों दोस्तों के बीच या दोनों सहेलियों के बीच की दूरी कितना है, चार अंडर रूट में दो। किसी को डाउट समझ में आया क्या? ये भारी है जी? नहीं, ये तो बहुत ईजी है ना, बहुत ईजी है। क्लियर, किसी को डाउट है क्या? नहीं, आगे चले। चलिए इसमें देखिए तीन नंबर, इसमें आपका देखिए तीन नंबर क्वेश्चन आपके डिस्प्ले पर देखिए दिखा रहा है, दिखा रहा है क्या? तीन नंबर देखिए क्वेश्चन आपके डिस्प्ले पर दिखा रहा है। तो तीन नंबर क्वेश्चन आप लोग बना लीजिएगा क्या? नहीं, नहीं बनेगा जी, डर लग रहा है क्या माइनस से? और ए बी दिया है तो आप लोगों के मन में बना होगा, ओहो ये ए बी का दे दिया, लो ये तो नहीं बनेगा, आपको आ रहा है इजी वाला, तो आपने इजी वाला बता दिया, हमने इजी वाला बना लेते लेकिन आपने बना दिया, बता दिया नहीं, आपको ये तीन नंबर बताना ही पड़ेगा। तो लीजिए हम तीन नंबर भी बता के आपको देखिए बना दे रहे हैं। चलिए तीन नंबर भी देख लीजिए। तो इसमें का तीन नंबर जो दिया है वो दिया है ए और बी और दिया है माइनस ए और माइनस बी, यही ना दिया है मेरे मित्रों, मेरे बच्चे, यही ना दिया है, यही ना दिया है। तो देखिए जरा सा, तो यहाँ पर देखिए एक बिंदु मान लीजिए यहाँ पर और एक बिंदु यहाँ पर, ओके। तो ये बिंदु के नाम कुछ हो लेला, मान के चला जाए, इसका नाम लीजिए रिया, यहाँ पर कौन खड़ी है, रिया खड़ी है, और यहाँ पर कौन खड़ी है, तो कोई और सहेली के नाम लीजिए इसके, मान के चला जाए नित्या खड़ी है यहाँ पे, ओके। चलिए एक लड़की यहाँ खड़ी है और एक लड़की यहाँ खड़ी है, तो दोनों बोल रही है क्या कि दोनों के बीच की दूरी कितनी है। यहाँ पर रिया खड़ी है, यहाँ पर नित्या खड़ी है, और रिया देखिए यहाँ पे रिया खड़ी है और कौन खड़ी है, नित्या खड़ी है। तो रिया और नित्या के बीच की डिस्टेंस पूछा जाए कितना है, तो डिस्टेंस पूछ रहा है नहीं, तो दोनों का पहले वैल्यू देखिए लिखेंगे कि कितना कितना दिया है। तो देखिए यहाँ पर इस दोनों को मिला देंगे, मिला देंगे ना, तो रिया का जो वैल्यू दिया है वो ए और बी दिया है, और नित्या का दिया है माइनस ए और माइनस ए और माइनस में बी दिया है, ओके। मतलब क्या, कुछ डिजिट नहीं दिया तो डरिए नहीं, ए बी दिया तो ए बी दिया है, क्या दिक्कत है। तो यहाँ पर लिख सकते हैं एक्स वन का मान ये और एक्स टू का मान ये, सॉरी वाई वन ना जी, वाई वन का, और यहाँ पे देखिए ये एक्स टू और ये वाई टू। पहली जो भी, जो भी पहला डिजिट हो या फिर अल्फाबेट हो या फिर कोई भी हो, हमेशा पहला वाला मान एक्स का होगा, दूसरा का वाला वाई का होगा, ओके। पहला वाला मान भुज का होगा, दूसरा वाला मान कोटि का होगा। तो जरा सा देखिए गौर से, तो हमारे बच्चे इधर देखिएगा, तुम लोग रिया को मत देखो, तुम लोग खाली बोर्डवा पे क्वेश्चन देखो, रिया देख रहा है, रिया को, अरे घोड़वा अरे देखो, देखो इधर। तो यहाँ पे बउआ हमरे ये लिखेंगे दूरी सूत्र, क्या लिखेंगे, दूरी सूत्र, क्लियर। तो दूरी सूत्र क्या होता है, x two minus x one, मेरे साथ साथ बोलिए, x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर, और वो भी किस चीज में है, ओढ़नी वाला था दोनों के ना हो, x two minus x one का whole square, y two minus y one का होल स्क्वायर, स्क्वायर करके चुपचाप ओढ़नी ओढ़ा दा, अब काम करने दो, आगे चलो है। तब बाबू हमारे एक्स टू का मान क्या है यहाँ पे, माइनस ए, चलिए माइनस ए रख दिए, ओके। ये ऑलरेडी यहाँ माइनस है। एक्स वन का मान क्या है, ए है, चलिए यहाँ भी ए हो गया, इसका स्क्वायर करा, स्क्वायर कर दिए, प्लस के लिए प्लस, वाई टू का मान क्या है, माइनस बीस, माइनस बीस हो गया, फिर माइनस है, माइनस, ये तो फॉर्मूला माइनस है। वाई टू वाई वन का मान क्या है, बी, यहाँ हमने बी लिख दिया, और यहाँ स्क्वायर दिया है, स्क्वायर डाल दिया। अब चुपचाप आंख बंद करके ओढ़नी ओढ़ा दो, ओके, क्लियर हो गया। तब माइनस ए माइनस ए जुट के माइनस दो गो ए होगा क्या, इसका स्क्वायर, प्लस में minus B minus B minus दो गो बी हो जाएगा क्या, इसका स्क्वायर, और इसको ओढ़नी ओढ़ा दीजिए। तो माइनस दो ए का स्क्वायर कीजिए, देखिए इधर गौर से, माइनस टू ए का स्क्वायर करेंगे मतलब minus two A and two minus two A, यही आएगा ना जी, माइनस टू ए और माइनस टू ए, ओके। तो देखिए दो दूनी के चार, ए गुना ए, ए स्क्वायर, नहीं कहिए हाँ या ना, ऐसा होगा कि नहीं होगा, अब देखिए, और यहाँ पे बच गया माइनस माइनस तो क्या हो जाएगा प्लस, तो इसके बदले क्या आएगा फोर ए का स्क्वायर। किसी को डाउट? आगे चलिए, और ये प्लस के लिए प्लस, यहाँ भी करेंगे तो वही चीजें आएगा, मतलब क्या minus four, sorry minus four B, minus नहीं प्लस में फोर बी का स्क्वायर। किसी को डाउट नहीं ना, किसी को दिक्कत नहीं, आगे चलेगा। तो बउआ हमारे यहाँ पे ये ए का एस, ए के ऊपर क्या है रूट है, तो ए से रूट कट जाएगा, बी से भी रूट कट जाएगा, और चार का वर्गमूल निकलेगा दो, यहाँ भी दो, तो इसका आंसर आएगा आपका टू ए और प्लस में टू बी, ये आंसर आएगा। और नहीं तो दो इसमें भी, दो इसमें भी, दो कॉमन लीजिएगा, आपका बच जाएगा ए प्लस में बी। ये दिखाई दे रहा है ना जी, एक सेकंड रुकिए, देख रहे हैं, और थोड़ी सी यहाँ पे लाइट चमक रही है ना, यहाँ पे थोड़ी सी लाइट चमक रही है, कोई बात नहीं, हम ऊपर कर दे रहे हैं। देखिए फोर ए स्क्वायर है तो स्क्वायर से रूट कटेगा तो यहाँ पे ए बचेगा, और चार का स्क्वायर मतलब वर्गमूल निकालेंगे तो दो आएगा, यहाँ पर प्लस है तो वो प्लस, ये भी वही चीज़ें होगी, तो चार का हमने करेंगे क्या, रूट निकालेंगे तो दो आएगा, अब बी का स्क्वायर से रूट कटेगा तो आपका बी आएगा, तो two A plus two B ये भी आपका आंसर हो गया। नहीं तो आप दो दो दोनों में है तो दो कॉमन निकालिएगा, आपका ए और प्लस में बी, आपका ये भी आंसर हो सकता है। क्लियर हुआ क्या, समझ में आया, क्लियर हुआ? तो यहाँ पे आपका क्वेश्चन नंबर वन क्लियर हुआ। क्लियर? चलिए क्वेश्चन नंबर दो पे चलेंगे, ध्यान से देखिए क्वेश्चन नंबर दो को पहले इसको साफ कर दें। चलिए क्वेश्चन नंबर दो को देखिएगा जैसा, अगर मिटकार दिए हैं क्या हो, वीडियो को पूछ करके लिख ला, बैक कर लीजिए, वीडियो को पूछ करके लिख लीजिए। चलिए क्वेश्चन नंबर दो, सेवन पॉइंट वन का क्वेश्चन नंबर दो को देखिए, क्वेश्चन नंबर दो क्या कह रहा है, क्लियर। क्वेश्चन नंबर दो देखिए, आपके डिस्प्ले पर क्वेश्चन नंबर दो दिखाई दे रहा है, क्वेश्चन नंबर दो डिस्प्ले पर दिखाया जा रहा है, क्या कह रहा है देखिए, कह रहा है कि बिंदुओं जीरो और सोलह, एक है जीरो जीरो, एक है सोलह पंद्रह, इन दोनों के बीच का क्या निकालिए, दूरी निकालिए। और सात दशमलव दो में एक दो गो शहर दिया गया है, उन दोनों शहर के बीच भी आप क्या दूरी ज्ञात कर सकते हैं। तब भैया अब तो दूरी ज्ञात करना हम लोग सीखिए गए, क्वेश्चन को दूरी देना नहीं जी, कैसा भी दूरी दीजिए हम लोग निकाल देंगे, नहीं तो देखिए हमने क्वेश्चन नंबर दो को भी सॉल्व कर रहे हैं, क्लियर। तो देखिए जरा सा, तो देखिए दो बिंदु दे रहा है, एक बिंदु का वैल्यू दे रहा है क्या, जीरो और जीरो, ओके, और एक बिंदु का दे रहा है क्या, सोलह और पंद्रह, यही ना जी, यही दे रहा ना। तो जैसा कि देखिए यहाँ पे एक बिंदु यहाँ मान लीजिए, एक बिंदु यहाँ मान लीजिए, ओके, कहाँ, हाँ, तो यहाँ पर भी आप किसी भी दो गो एक सहेली है, मान लीजिए दो गो लड़की है, दोनों एक दूसरे के लिए सहेली है, एक खड़ी है कहाँ, जीरो और जीरो पर, देखिए आपकी खड़ी है जीरो और जीरो पर, और एक खड़ी कहाँ है, सोलह और पंद्रह के पास, ओके, इस बिंदु पर, एक वहां बिंदु, एक इस बिंदु पे, एक इस बिंदु पे, दोनों खड़ी है। तो कह रहा है दोनों के बीच का डिस्टेंस क्या है हमको ये बताइए। तो जरा सा देखिए दोनों के बीच डिस्टेंस यहाँ से निकाल रहे हैं, ये यहाँ पे इसका वैल्यू लिख देंगे जीरो और जीरो, इसका लिखेंगे सोलह और पंद्रह, ओके, तो दोनों को मिला देंगे। मिलाने के बाद क्या किया जाएगा, यहाँ पर जो आएगा, यहाँ पे दोस्त, दोनों सहेली के नाम लीजिए, यहाँ पर रिया, और रिया की इस बार कोई और दोस्त आ गई, रिया की कोई और दोस्त आ गई, मान के चलिए आशी, क्या? आशी। आशी लड़की का नाम है कि लड़का का है? आ, किसी का भी नाम है, उसे क्या मतलब है? चलो, तो कह रहा है रिया और आशी के बीच कितनी डिस्टेंस है, कितना दूरी है, इस दूरी को हमें क्या करना है, फाइंड आउट करना है, इस दूरी को हमको निकालना है। तो अभी तो हमने आपको बताया ना जी, नहीं चलिए अगर आपको आ रहा है तो आप कमेंट बॉक्स में इसको बनाकर दीजिए, नहीं तो आप देखिए गौर से इधर। तो जैसा कि आपको लिखेंगे दूरी सूत्र, हम लिखेंगे यहाँ पे दूरी सूत्र क्या है, मेरे साथ साथ बोलिएगा, x two minus x one का whole square plus y two minus y one का whole square, okay, under root में। अब देखिए तो यहाँ पर पहले बताएंगे आपको, दिखाएंगे कि एक्स वन एक्स टू क्या होता है, कहाँ से आता है। तो पहली जो मान होती है वो एक्स वन और इसको लिखेंगे एक्स टू, इसको वाई वन और इसको वाई टू। तो देखिए यहाँ पे एक्स टू का मान क्या है, सोलह, सोलह माइनस एक्स वन का मान क्या है, जीरो का स्क्वायर प्लस के लिए वाई टू का मान पंद्रह माइनस और यहाँ पे देखिए वाई वन का मान जीरो का स्क्वायर, क्लियर। तो सोलह माइनस सोलह में से जीरो करेंगे क्या हो जाएगा, सोलह का स्क्वायर, ओके। आप प्लस में पंद्रह में से जीरो करेंगे, पंद्रह का स्क्वायर, ओके। सोलह का स्क्वायर कीजिए कितना आएगा, देखिए पंद्रह का दो सौ पच्चीस, सोलह कितना आएगा जी, लो हम ही भूला गए क्या, चलो कोई बात नहीं, सोलह का निकाल रहे हैं ना, सोलह निकाल रहे हैं, हालांकि होना चाहिए कितना है, दो सौ छियानवे, नहीं निकाल लेना। देखिए सोलह छः छत्तीस के छः हासिल तीन, छः कम छः तीन नौ, यहाँ पर हो गया आपका छः, ये हो गया एक, तो छः नौ छः पंद्रह के पाँच, एक दो, दो सौ छप्पन आएगा। हो हमने भूल गया था, कोई बात नहीं, दो सौ छप्पन आएगा। चलिए, अरे बोलना याद रहना, यही चीज़ तो है ना, मैथ मैथ्स यही तो परीक्षा है, पढ़ाई यही तो है, बोलिए याद कीजिए, बोलिए याद कीजिए। चलिए तो सोलह का स्क्वायर कितना आएगा, दो सौ छप्पन आया, और पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस आया, इन दोनों को जोड़ेंगे तो छः पाँच ग्यारह के एक हासिल कितना आएगा, एक ना, चलो आ दो आ पाँच सात एक हासिल हुआ आठ, चलिए दो और दो चार एक हासिल हुआ पाँच, पाँच सौ इक्यासी क्या आ गया आपका आंसर है। दोनों के बीच डिस्टेंस कितना है, रिया और आशी के बीच डिस्टेंस कितना है, तो पाँच और अट्ठारह है। ओके, किसी को डाउट समझ में आया क्या? ओके, और देखिए ये आपका कह रहा है क्या, आगे क्वेश्चन में कह रहा है क्या कि आपकी अनुच्छेद दो सात दशमलव दो आपके बुक में दिया ना, उसमें दो शहर का नाम दिया है, दोनों शहरवा के बीच की दूरी आप निकाल दीजिए। दिक्कत किसी को डाउट नहीं, आगे चले क्या नहीं, आज के लिए बस इतना ही रहने दे रहे हैं, फिर हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। तो आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद जय भारत।